जब हम बैंक में अकाउंट खोलते हैं तो बैंक हमें एक एटीएम कार्ड भी प्रोवाइड करवाती है, जिस एटीएम कार्ड से हम कैश निकाल सकते हैं। लेकिन ऐसा कभी हुआ है, एटीएम कार्ड बैंक ने एक ही दी है, लेकिन जब वो एनुअल चार्ज, एटीएम कार्ड का एनुअल चार्ज सालाना फीस काटती है, उस समय दो दो एटीएम कार्ड का फीस काट ले, ऐसा कैसे पॉसिबल है? जी हां, ऐसा पॉसिबल हुआ है मेरे एक सब्सक्राइबर के साथ। उन्होंने मुझे इसकी जानकारी दी कि वह उनका बैंक का एक ही एटीएम कार्ड है, लेकिन उनका सालाना चार्ज जो है, yearly charge, ATM card charge, दो दो एटीएम का काट लिया गया है। यह कैसे पॉसिबल हुआ? वो चाहते हैं कि उनके साथ जो ये घटना हुई ये और किसी के साथ ना हो, इसीलिए मैं आज का वीडियो उनके जानकारी के अनुसार बना रहा हूं। दोस्तों, जब वो बैंक में अकाउंट खोलने के लिए गए, Punjab National bank में जब वो अकाउंट खोलने के लिए गए तो उन्होंने एटीएम कार्ड के लिए भी अप्लाई करी। एक महीने बीत गए लेकिन उनके पास कोई एटीएम कार्ड नहीं आया। जब उनके पास कोई एटीएम कार्ड नहीं आया तो वो बैंक में गए और बोले कि मैंने बैंक एटीएम के लिए अप्लाई किया था लेकिन मेरे पास कोई एटीएम कार्ड नहीं आया। तो बैंक में जो एम्प्लॉय थे वहां पर, वो उनको बोले कि सर आप एक काम करिए, वो एटीएम कार्ड नहीं आया, आप फिर से एक एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई कर दीजिए। जब वो दोबारा एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे थे तो वो बताए कि सर मेरे पास तो कोई एटीएम कार्ड है नहीं, और अगर मैं दोबारा एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई करूं तो जो चार्जेस कटते हैं सालाना वो एक एटीएम के कटेंगे कि दो एटीएम के? तो बैंक के एम्प्लॉय के द्वारा उन्हें बताया गया कि आपके पास तो एटीएम पहुंचा ही नहीं, तो अगर आपके पास एटीएम नहीं है तो चार्जेस कैसे कटेंगे? इस बेस पे उन्होंने दूसरे एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई कर दिया। जब अप्लाई करिए तो किए तो उनके पास एटीएम कार्ड पहुंच गया, लेकिन साल के अंत में जब उनके एटीएम कार्ड के सालाना चार्ज काटे गए तो दो दो एटीएम कार्ड के चार्ज काटे गए। जी हां, आपने सही सुना, दोनों। पहला एटीएम कार्ड जब अकाउंट खोलते समय उन्होंने अप्लाई किया था, जो एटीएम कार्ड उन्हें मिला ही नहीं उसके लिए भी चार्ज काटे गए, और जो एटीएम कार्ड वो यूज कर रहे थे और अभी कर रहे हैं उसके लिए भी चार्जेस काटे गए। जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पर देख देख पा रहे हैं, एटीएम कार्ड नंबर 1398, देखिए एटीएम कार्ड का नंबर है 1398 और इसके लिए इनके अकाउंट से 177 रुपीस का चार्ज लिया गया है। ये 177 रुपीस का चार्ज आप देख पा रहे हैं और नीचे नरेशन में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ATM card annual maintenance fee वगैरह और कार्ड का नंबर है 1398। ये एक कार्ड का, ये कार्ड इनके पास है ही नहीं, फिर भी इनसे इस कार्ड का चार्जेस लिया गया। अब ये दूसरा कार्ड देखिए, दूसरा कार्ड का नंबर है लास्ट में 9902 कार्ड, दोनों कार्ड के नंबर अलग-अलग हैं लेकिन चार्जेस दोनों कार्ड से सेम लिए हुए हैं। बैंक ने दोनों कार्ड से पैसे काटे हैं इनके एटीएम कार्ड का Annual Fee. दोस्तों 1398 जो एटीएम कार्ड आप देख, देख पा रहे हैं अभी, जो, जो मैंने आपको दिखाया, वो एटीएम कार्ड ये यूज नहीं करते हैं और इन्हें ये एटीएम मिला भी नहीं है, फिर भी इसके लिए इनको 177 रुपीस, एक सौ सतहत्तर रुपए एनुअल चार्ज के लिए देने पड़े उस कार्ड के लिए जो कभी इन्होंने यूज ही नहीं किया, जो इनके पास कहीं पहुंचा ही नहीं। जो कार्ड ये अब यूज कर रहे हैं उस कार्ड का Annual Fee काटा गया है बैंक के द्वारा, तो वो ठीक है, लेकिन जो कार्ड इनके पास पहुंचा ही नहीं उसके लिए भी बैंक ने पैसे इन्हें, बैंक ने इनसे पैसे काट लिए। तो दोस्तों जैसे ही आपने देखा, मैंने आपको अब दोनों, दोनों कार्ड का स्क्रीनशॉट आपको दिखाया जो बैंक ने चार्जेस काटे हुए थे, चार्जेस के स्क्रीनशॉट, दोनों कार्ड के नंबर अलग-अलग, पैसे भी काटे गए। आप भी सतर्क, सतर्क रहिए। आपने भी बैंक में अकाउंट खोल, खोलते समय अगर एटीएम के लिए अलाउ, अप्लाई किया हो और वो एटीएम कार्ड आपके पास ना आया हो, फिर भी बैंक उसके लिए आपसे चार्जेस काट सकती है। तो अभी हमें क्या करना है, बैंक से जाके कंफर्मेशन लेना है। बैंक में कंफर्म होइए कि आपके नाम से कितने एटीएम कार्ड इशू किए गए हैं बैंक के द्वारा, ताकि जब एटीएम कार्ड का Annual Fee आपके अकाउंट से डिडक्ट किया जाए तो वो एक ही एटीएम का होना चाहिए, ना कि दो एटीएम का। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो ये आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा। मेरे सब्सक्राइबर की दी हुई जानकारी के ऊपर मैंने ये वीडियो बनाया है। आपके साथ भी अगर इस तरह की घटना हुई है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और मेरे इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करिए ताकि ये सबके पास पहुंचे ये जानकारी और सभी सतर्क रहे, सतर्क हो जाए और किसी के साथ ऐसी घटना दोबारा ना हो। और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप इस तरह की और जानकारी, इस तरह की और इंफॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं सो देखना, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, नमस्कार।